हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका Google Training Course में। आज इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि किसी भी ई-मेल एड्रेस को कैसे ब्लॉक करते हैं। तो सबसे पहले चलिए वेब का प्रोसेस देखते हैं। वेब के प्रोसेस के लिए आपको सबसे पहले gmail.com पे जाना होगा, then login करना होगा। After that Gmail website open हो जाएगी एंड जिस भी यूज़र को आप ब्लॉक करना चाहते हैं या जिस भी ई-मेल एड्रेस को ब्लॉक करना चाहते हैं उसकी ईमेल को आप ओपन करें। ओपन करने के बाद यहाँ पे डाउन एरो, ये जो आपको ड्रॉप डाउन दिख रहा है, जस्ट लाइक इस आपको एरो बटन पे क्लिक करना है। Then आपको ये ऑप्शन ढेर सारे खुल के आ जाएंगे। Then इसमें से आपको ये चूज़ करना है ब्लॉक एंड ब्लॉक। यहाँ पे आपका यूज़र नेम लिखा होगा जिस भी यूज़र को आप ब्लॉक करना चाहते हैं। Then आप जैसे ही आप ब्लॉक करेंगे इस बंदे को, आपसे ये पूछेगा कि इस यूज़र के थ्रू आपको कोई भी मैसेज जो है इनबॉक्स में नहीं आएंगे, सीधे वो एज ए स्पैम ट्रीट किए जाएंगे। तो आप इसे इस यूज़र को ब्लॉक करना है तो ब्लॉक पे बटन पे जैसे ही क्लिक कराएंगे तो आपको ये दिख जाएगा you have block this email address and इसके जो भी मैसेज आएंगे वो अब स्पैम में जाएंगे। तो आइए चलिए देखते हैं कि मोबाइल पे आप कैसे किसी यूज़र को ब्लॉक करें। सबसे पहले आपको एक अपने Gmail application को ओपन करना होगा। जैसे ही आप Gmail application को ओपन करेंगे then आप देख रहे हैं यहाँ डिफरेंट सारी बहुत सारी जो ईमेल्स है पड़ी हुई, मैं उनमें से किसी एक को ब्लॉक करना चाहता हूँ। जैसे ही समझ लीजिए गवर्नमेंट नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन बार बार मुझे भेजता है, तो आप इसे सेलेक्ट करके यहाँ से तो स्पैम कर सकते हैं लेकिन ब्लॉक नहीं कर सकते हैं। तो आपको जस्ट इस ईमेल को ओपन करना होगा। Then उसके बाद ये आपको वही 3 बटन जो आपको दिख रहा है कॉर्नर पे, इस ईमेल के इस बटन पे क्लिक जैसे ही करेंगे then यहाँ पे आपको आ रहा है ब्लॉक गवर्नमेंट नोटिफिकेशन। आप जैसे ही ब्लॉक बटन पे क्लिक करेंगे आपको ये फिर से मैसेज शो होगा, you block this email address. So आपको इस ई-मेल एड्रेस से फ्यूचर में कभी जो भी ईमेल्स आएंगे वो एज ए स्पैम ट्रीट किए जाएंगे। सो दोस्तों ये था प्रोसेस कि आप किसी भी ई-मेल एड्रेस को कैसे ब्लॉक कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.